BAXAR ka yudh सत्रह तो दोस्तों, इसके बारे में जाने हम। BAXAR ka yudh सैन्य दृष्टिकोण से अंग्रेजों की बहुत बड़ी सफलता थी, क्योंकि प्लासी के युद्ध का विजय सिराजुद्दौला के सेनानायकों के विश्वासघात का परिणाम था। किंतु बक्सर के युद्ध में अंग्रेज बिना किसी छल कपट के ही विजय हुए थे। इसके अतिरिक्त अवध का नवाब शुजाउद्दौला सिराजुद्दौला की भांति अनुभवहीन नहीं था। वह राजनीति के साथ युद्ध में भी निपुण था। ऐसे योग्य शासक को पराजित करके कंपनी की प्रतिष्ठा में वृद्धि हो गई। इस विजय के पश्चात बंगाल में अंग्रेजों की सत्ता स्थापित, प्रभुसत्ता स्थापित हो गई। तो दोस्तों, सबसे पहले अब हम युद्ध का सीन जानते हैं कि सबसे पहले बक्सर के युद्ध में हुआ क्या था और बक्सर का युद्ध क्यों हुआ था और कैसे हुआ था। तो दोस्तों, अंग्रेजों ने बंगाल पे अपना आधिपत्य जमा लिया था। अब उनकी लालसा थी, वो महत्वाकांक्षी थे। अब वो उन्होंने क्या शुरुआत कर दी, अब बंगाल के आसपास के क्षेत्रों पे कब्जा करने के लिए उन्होंने अपनी रणनीति बनाना शुरू करा। अब बंगाल से जो जो जुड़ा हुआ एक क्षेत्र था अवध, बिहार और उड़ीसा वगैरह थे, अब वो उन्होंने वहाँ पे हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। और अवध का नवाब था शुजाउद्दौला। तो शुजाउद्दौला के पास जो एक व्यक्ति था मीर कासिम, जो पहले बंगाल में अंग्रेजों का कठपुतली था और वो अंग्रेजों को से धोखा देके वो उसके पास आया हुआ था और पूरे मुगल सम्राट का शासक था, उस सम्राट था उस टाइम शाह आलम। तो तीन व्यक्ति हो गए, शुजाउद्दौला, मीर कासिम और शाह आलम, ये तीन लोग थे और इनकी तीनों की अपनी अपनी सेना थी। अब अंग्रेज अंग्रेजों ने क्या करा कि ये जो तीनों की संयुक्त सेना थी, शुजाउद्दौला, शाह आलम और मीर कासिम की सेना ने शीघ्र ही पटना में घेरा डाल दिया। इससे अंग्रेजों पर विपत्ति का पहाड़ ही टूट पड़ा। किंतु ये अंग्रेज बड़े चतुर और कपटी थे। इन्होंने उनकी सेना के सेनापतियों को तोड़ना शुरू किया। सर्वप्रथम तो उन्होंने सम्राट तथा अवध के नवाब में ही फूट करने का प्रयत्न किया। उन्होंने सैयद गुलाम हुसैन को अपनी ओर मिला लिया और उसी के द्वारा सम्राट को तोड़ने का प्रयास किया। शुजाउद्दौला की सेना के कुछ उच्च पदाधिकारी भी अंग्रेजों से मिल गए। इसी बीच वर्षा ऋतु आरंभ हो गई। ऐसी स्थिति में शुजाउद्दौला ने पटना का घेरा उठा लिया और उसकी सेना बक्सर लौट आई, जहां पर उसने ऋतु व्यतीत करने का निश्चय किया।
जिस समय यानी कि अप्रैल सत्रह ईस्वी में शुजाउद्दौला, शाह आलम और मीस का, मीर कासिम की संयुक्त सेना पटना में घेरा डाले हुए थी, उस समय सेना का प्रधान जो था वो था कॉर्नक, वो अंग्रेजों का था और वो बड़ा ही अयोग्य था। अब कलकत्ता कलकत्ता में जो काउंसिल के जो बड़े अधिकारी बैठे हुए थे उन्हें पता चल गया कि हमारा जो एक जो है सेना अधिकारी वो है बेकार। तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने एक अंग्रेजी अफसर मुनरो को नियुक्त किया और शीघ्र ही बक्सर की लौटती हुई नवाब की सेना का पीछा करने का आदेश दिया। मेजर मुनरो सोन नदी पार कर बक्सर पहुंचा। सितंबर सत्रह ईस्वी में बंगाल तथा अंग्रेज की सेना में घमासान युद्ध हुआ। सॉरी, नवाब की सेना में घमासान युद्ध हुआ। इस युद्ध में मुगल सम्राट शाह आलम ने बड़ी उदासीनता दिखाई, यानी कि उसने ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई युद्ध में कि उत्साह से लड़े, उसने ज़्यादा दूरी रहा वो और अपने कुछ ही सैनिक भेजे। इस तरीके से 12 अक्टूबर सत्रह ईस्वी में तीनों लोगों की सेना एक साथ ही पराजित हो गई। शुजाउद्दौला की सेना पीछे हट गई और वह शुजाउद्दौला अंग्रेजों के सामने नतमस्तक हो गया और इस व, इसी वजह से अंग्रेजों की एक और बड़ी जीत बक्सर का के रूप में स्थापित हो गई। और युद्ध के पश्चात क्या हुआ दोस्तों, सन 1965 में क्लाइव, जो रॉबर्ट क्लाइव थे, बंगाल के गवर्नर के रूप में दूसरी बार कलकत्ता आया। इस युद्ध के बाद क्लाइव ने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय तथा अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ इलाहाबाद की प्रथम व द्वितीय संधि की। और जो सबसे मुख्य जो है बंगाल में द्वैत शासन, ये इसके बारे में अक्सर लोग प्रश्न आते हैं, तो उसको हम जाने बड़े ही सिंपल तरीके से। जैसे कि बंगाल में द्वैत शासन के बारे में अगर पूछते हैं ना, तो उसका मतलब ये होता है कि बंगाल में एक तरह से भारतीय ही, भारतीय लोग ही या भारतीय अधिकारी ही लोगों से जैसे कि दीवानी कार्य करते थे। इसके अंतर्गत कर लेना, पैसा इकट्ठा करना, धन लेन देन या कोई भी वित्तीय मामले, जिसको क्या कहते थे, दीवानी मामले कहते थे, दीवानी मामले। इसके, इसको कौन करते थे, भारतीय एजेंट, ठीक है। पर इसके देखिए इसके पीछे कौन है, ब्रिटिश अधिकारी, वो पीछे खड़े रहते थे पर्दे के पीछे, यानी दो लोग हो गए, ब्रिटिश और भारतीय। पीछे से ऑर्डर देते थे ब्रिटिश लोग भारतीय लोगों को कि तुम पैसे इकट्ठा करो, धन, वित्तीय मामले सब कुछ। और दूसरी, दूसरा इनका जो विभाग था वो था सूबेदारी। इसके अंतर्गत क्या, इसको सूबेदारी को क्या कहते थे, निजामत। इसके अंतर्गत कौन कौन से विभाग आते थे, वो थे सैन्य, प्रतिरक्षा, पुलिस, न्याय प्रशासन, गुप्तचर। यानी कि ये दो विभाग थे, ये पहला विभाग और ये दूसरा विभाग। अब ये देखिए यहाँ पर भारतीय लोग कर रहे हैं, भारतीय अधिकारी लोग हैं, ये ये जनता से वहाँ के जो थी उन्हीं से सब कुछ लेन देन करना, यहाँ पे भी भारतीय अधिकारी लोग हैं, वो पुलिस, सेना, रक्षा वगैरह करती थी। पर इन दोनों के पीछे कौन बैठे हुए हैं, खड़े हैं यहाँ पर ब्रिटिश अधिकारी। तो यानी द्वैत शासन हो गया। पीछे से आदेश ये दे रहे हैं, पहला आदेश इन्होंने दिया और दूसरा आदेश इन लोगों ने प्राप्त करा और इसके तहत कार्य हुई। तो इसी को कहते हैं द्वैत शासन।